सो गुड मॉर्निंग नमस्ते hello and welcome back to my channel तो कैसे हो आप लोग? अभी बज रहे सुबह के साढ़े पाँच, मैं अपना फ्रेशन अप हो ली हूँ, उठ चुकी हूँ और अब मैं आ चुकी हूँ अपने स्टडी रूम में। तो अभी स्टडी स्टार्ट करते हैं।
और अभी मैं पढ़ रही हूँ करंट अफेयर्स। तो जैसे खाने से पहले कुछ मीठा होता है, मुझे लगता है कि मैं वैसे ही पढ़ाई से पहले करंट अफेयर्स ज़रूर पढ़ती हूँ। और उसके बाद में मैंने बुक रीड की जो आपके सामने रखी है। एंड अभी बज रहे हैं सुबह के सात बज रहे हैं और अभी मैं यहीं पढ़ रही हूँ। सात से आठ बजे तक यहीं पढ़ूँगी और अभी मैं मैथ्स पढ़ रही हूँ जिसके अंदर अलजेब्रा कर रही हूँ और उसमें मुझे काफ़ी टाइम लग रहा है। तो अभी आठ बज चुके हैं और मामी का जो स्कूल है वो चल चुका है मतलब शुरू हो गया है, चल चुका है नहीं। और मामी ऑफ़िस में बैठी है तो मेरा मन नहीं लग रहा था घर में तो मैं मामी के पास आ गई ऑफ़िस में, अभी मैं यहीं पढ़ूँगी। मैंने अलजेब्रा में जितना सोचा था मुझे उससे ज़्यादा टाइम लग रहा है इसमें। अब पता नहीं क्यों लग रहा है, पर लग रहा है। पर शायद एक बार लगता ही है, दो तीन बार रिवीजन हो जाएगा ना तब नहीं लगेगा टाइम। तो अभी स्टडी हो गई है कंप्लीट।
तो अभी बज रहे हैं बारह और मैं नहा लेती हूँ। अभी सुबह से मैं पढ़ रही थी तो मैं नहीं नहाई हूँ। अब अब थोड़ा पढ़ के बोर हो गई हूँ और अभी खाना भी खाना है तो नहा लेते हैं। और इतने मामी स्कूल से आ जाएगी और फिर मामी रोटी बना देगी, फिर खा लेंगे। सो, मैं नहा के आ चुकी हूँ। वैसे मेरा विचार था ग्रीन सूट पहनने का लेकिन फिर मुझे याद आया कि अभी खाना खा के थोड़ा सा पढ़ के सोना ही है तो वो वैसे ही ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए अभी शाम को हम बाज़ार जाएँगे तब मैं उसको पहन लूँगी। अभी मैंने वही पुराने अपने कपड़े पहन लिए। विचार कुछ और था पर पहन लिए यही।
तो मैं बाथरूम से आई हूँ और मुझे दिख रहा है कि मामी ने <laughs> रोटियों का ढेर लगाना शुरू कर दिया है। तो चलिए खाना खाते हैं। अभी मैं, मामा, मामी सब साथ में ही खाएँगे। तो आज बनी है घिया की सब्ज़ी और मामी ने मिर्च छोंक ली थी वो और रोटी। तो वैसे तो मेरा विचार था रोटी खा के पढ़ने का, लेकिन मेरे को नींद आ रही थी तो मैं सो गई थोड़ी देर फ़ोन चला के। वैसे मैं इतना ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं होती हूँ इस ड्यूरेशन में अपने ऊपर। ठीक है, नींद आ रही है तो सो के सो ली।
तो मैं और मामी अभी मार्केट जा रहे हैं तो राखी लेके आएँगे। मामी लाएगी अपने भाइयों के लिए। तो मामी चली। और आज बरसात हुई है इसलिए पैदल तो क्या ही जाएँगे, कीचड़ हो रहा है। तो भैया जी हम लेके जाएँगे बाज़ार तक।
सो, जैसा कि आप लोगों को भी दिख रहा है सारे मार्केट में राखियाँ भर चुकी हैं। अभी चारों तरफ़ राखियाँ ही राखियाँ दिखेंगी। बरसात आई है अभी तो कुछ लोगों ने अपनी राखियाँ ढक रखी हैं। और हम आ चुके हैं जिस दुकान से हमें राखी लेनी है। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा वैरायटी मिली हमें राखियों की उम्मीद से ज़्यादा मिली।
हम काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो गए कि कौन सी राखी लें, क्या लें। और मामी तो बहुत सारे भाइयों में एक ही बहन है तो मामी तो लिस्ट बना के लाई थी कि भाई इतनी इतनी राखियाँ लेनी है और हमने खूब सारी राखियाँ ली। भाई दुकान वाले का भी सब्र ही है जो हमें इतनी देर तक राखियाँ दिखाई, हमने शायद दो से ढाई घंटे लगाए राखियाँ लेने में और फाइनली हमें कुछ राखियाँ पसंद आई। तो एक ये वाली जो राखी है ये चंदन की है और ये वाला जो लिफाफा था इसके अंदर सबसे महँगी राखी थी।
सब अलग अलग रेट के हैं ट्वेंटी फाइव का भी है।
ये वाली राखी मामी ने अपनी भाभियों के लिए ली और बाकी जो सारी राखियाँ हैं वो रक्षाबंधन पे दिखाई जाएगी आप लोगों को। तो अभी हम सूट लेने आए हैं, सूट नहीं मतलब ड्रेस टाइप में कुछ लेने आए हैं जो फुल ड्रेस हो, जो मतलब घर में फैमिली फ़ंक्शंस वगैरह में सही लगती है उस टाइप की ड्रेस। तो हमें इतना कुछ खास पसंद आया नहीं था पर हमने ले ली थी। और अभी हम आ चुके हैं मामा के शोरूम पे, मामा को और मेरे भाई को दिखाने और आ, मेरी बहन से वीडियो कॉल चल रही है, उसे भी दिखाएँगे कि हम क्या लाए हैं। तो और यहाँ पे हम आइसक्रीम खा लेते हैं अभी क्योंकि काफ़ी मन कर रहा था, shopping करके आए हैं इतनी देर, ढाई घंटे एक दुकान पे खड़े रहे राखियों के लिए। तो अभी हम घर आ चुके हैं और ये इतना प्यारा प्यारा सा मेरी दीदी ने बना के दिया, मैं तो देखती ही रह गई, इतनी मेस्मराइज हो गई थी मैं इसको देख के। और इस पर लिखा हुआ है अंजलिस ढाबा और ये लाने में थोड़ा सा उखड़ गया तो मामी ने बोला इसको चिपकाओ। और ये दीदी ने बना के दिया, ये हैंगिंग वाला है और ये जो रसोई का मेन गेट है उस पर लगेगा, मतलब रसोई के गेट पे लगेगा। तो अभी मैं बना रही हूँ चिली पटैटो, उसको मैंने चिपका दिया है, वो रखा है सूखने के लिए। और मैंने पटैटो फ्राई कर लिए थे और ये ऐसे ही इतने टेस्टी लग रहे थे बिना मसाले के भी। और अभी बन चुका है तो चलो सर्व कर देते हैं सबको, आप लोग भी खा लो।
मामा आपको पता है आप भांडा फोड़ने वाले भी थे।
तो भी कर रहे थे चंडीगढ़ गया चंडीगढ़
अरे पानी पिला दे पानी पिला दो।
मैं खड़ा हो गया छह सात घंटे पूरा हाल हो गया।
बोले मैं अभी आ रहा हूँ लोग पार्टी देने आ।
ये तो मुन्ना भैया सही टाइम पे आ गए तो इनको खाना नसीब हो गया, नहीं तो थोड़ी देर और लेट आता तो खाना भी ख़त्म हो चुका होता, फिर surprise ये ज़्यादा हो जाता।
तो वैसे तो मेरा बाज़ार से आके पढ़ने का विचार था पूरा पूरा कि भाई बाज़ार से आके चिल्ली पटेटो बनाएँगे, उसके बाद खाएँगे, उसके बाद में पढ़ेंगे, लेकिन प्लान में हुए कुछ चेंजेस। तो हमारे भैया जी हमें surprise देने के लिए आए थे, मेरे मौसी के लड़के। तो वो आए तो मैं पढ़ना छोड़ दिया मैंने और बातों में लग गई। तो अभी मैं काफ़ी लेट हो गई हूँ पढ़ने में और जितना मैंने सोचा था उतना मैं आज नहीं पढ़ पाऊँगी। और ये लोग मेरे पास आ गए और इन्हें नहीं पता था कि कैमरा चल रहा है। तो ये मस्त मेरे से बातें कर रहे। काश की बातें रिकॉर्ड भी होती, पर ये वीडियो टाइम लैप्स पे थी तो बातें तो रिकॉर्ड नहीं हुई। और मुझे भी बातों में स्वाद आ रहे थे, इसलिए मैंने भी इन लोगों को जाने को नहीं कहा कि मैं पढ़ रही हूँ, जाओ यहाँ से। ए, ये भैया जी हमारे आगे बैठ गए थे और मुझे पता चला कि मैं तो पढ़ती हुई नहीं नज़र आ रही। तो मैंने बोला कि कैमरा चल रहा है और तू कैमरे के आगे अड़ रहा है। तो ये तो निकल ली है कैमरे का नाम सुनते ही। बोले पहले क्यों नहीं बताया, ये तो बहुत गलत बात है। तो इस कदर मुझे पढ़ने का चांस मिल गया। ओ हाँ मैंने ये तो बताया ही नहीं कि मैं क्या पढ़ रही हूँ। तो मैं अभी पढ़ रही हूँ रीजनिंग। सुबह मैंने इतनी सारे घंटे मैथ्स पढ़ ली थी तो और रीजनिंग मैं सुबह नहीं पढ़ पाई थी तो अभी मैं वही पढ़ रही हूँ। आज उतने अच्छे से नहीं पढ़ाई हुई बट कोई बात नहीं, हम कवर अप कर लेंगे।
बाय बाय, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।